हाई एन वेलकम बैक टू क्रिएट फाइंडर्स सो आज की वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग होने वाली है हमें जैसे कि यह एक नियू अपडेट है कि एंगलर 15 रिलीज हो गया है सो इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप एंगलर 15 को अपने सिस्टम्स में इंस्ट्राल करके यूज करना स्टार्ट कर सकते हैं सो अगर हम यहाँ पर जाएंगे एंगलर 15 यहाँ पर देखेंगे अपडेट टो एंगलर वर्जिन 15 सो अपडेट के लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा पर अभी हम देखने वाले हम एंगलर 15 को कैसे स्टार्ट कर सकते हैं यूज करने के लिए तो हमें जब भी एंगलर को इंस्टालेशन करना होता है तो यहाँ पर मिल्क आँ अंगलर 15 इंस्टालेशन इसके लिए आपको क्या करना होगा सबसे पहले वी नीड अंग विल दस एलाए ओके वी नीड नोट जैस विच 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 विव एंपम वी नीड अनी और विंड अर मैक् वैस मैक वास और विंड विंड वाटफर्म और फाइनली वी नीड अं इंटरेट चुंद अफ्कॉर्स रिक्टेट को अरग तक्स अंग पर जब जोट पर गए जवस्क्रिप तो अविलेबल रहे गयी तो अंगलर 15 के लिए मुझे क्या करना होगा सबसे पहले मु and make sure आप जो है latest version of Node.js यहां से install कर लो so latest version is 18.12.1 पर currently 19.1 चल रहा है पर आपको LTS version use कर ना है इसका एक बार आपका यह हो जाए then you need यहां पर लिखे install Angular CLI Angular CLI में भी नया version आगे होगा so we can how can install Angular CLI so यहां पर आपको देख जाएगा कि सबसे पहले आपको Node वेगरा इंस्ट्रॉल करना है और उसके बाद में you can install Angular CLI यहां पर NPM package मिल जाएगा एड़ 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 लाए तो आई यह वह हम देखते हैं किस तरीके से इस चीज़ को कर पाएंगे सबसे पहले सबसे पहले मैं डारेक्ट जाओंगा अपने फोल्डर में एंड उसके बाद में एक बार मैं अपने फोल्डर में चला जाओं उसके बाद में मैं जाओंगा अपना जहां पर मुझे करना है like development practice में मैं अपनी चीज़े कर रहा हूँ and यहां पर I will try to make my things, so मैं लिखूंगा terminal and आपके में command prompt होंगा windows plus r to activate your command prompt and मैं यहां पर लिखूंगा मैं लिखने वाला हूँ npm परे मैं चेक करूँगा yes I have npm जैसी node install कर लोगे npm आपके पास आजाएगा मैं करूँगा npm install add the rate angle slash cli add the rate latest add the rate latest जो अभी का सबसे latest version चल रहा होगा वो install कर देगा आपके systems में so और यह globally होगा so let's see if this works angular cli के इंस्टॉल होते ही आपको ng के सारे angular के सारे command आप लाइं इंटर्फेस में उसके सारे commands रन कर पाएंगे and you will be able to run angular on your machine all right so angular also provides different different functionalities as you might already know we have directives, we have services, we have classes, we have modules, we have components and guards, interceptors many many things so वो अब चीज़े easy करने के ले we have some set of commands which we can perform पर उसके लिए आपको angular cli के जरूरत है so मैं अबर यहापे करू ls to see what all is available in my directory now I can go to development okay then I can go to practice I can ls over here and यहापे मैं करूंगा ng new okay ng new and अब मैं अबनी app का नाम देता हूं for example angular 50 so अभी यह bolder icon ng not found and एक चीज़ और करूंगा मैं जो मैंने अभी नहीं करा मैं इसको globally install कर देता हूं globally install with dash dash force what it says npm install angular this requirement protection disable permission denied okay permission denied okay कोई बात नहीं अब उसके बाद में हम क्या कर सकते हैं once you have installed your first of all let's clear this and ng dash dash v now it says की angular नहीं है download तो उसकेस में क्या करेंगे ng command not found अगर ऐसा कुछ भी आता है तो हम कर सकते हैं node.js ng command not found okay and यहां पर जाके here you will find one few things just first of all यह देखो यहां पर इसने globally बोला है we will also try to install things globally मैं जर्स्ट वापिस से अपने मैं डारेट ऊपर चला गया हूं अब मैं इसको globally install करूंगा यह बोल रहा है कि हमको access नहीं है इस चीज के लिए operation is a by operation it is likely you don't have the permission access file currently it will leave that you double check the permissions and this business is this so let's see हम कैसे कर सकते है let's use sudo sudo करने से you generally use as administrator and यहां पर अब अपना system का जो local password बनाया है वो दे सकते हो मैंने वो password दे दिया है and now this will install everything globally अब मैं अगर यहां पर ng लिखता हूं so I have the ng command lines you need to specify what all you need अब मैं लिखता हूं ng new angular 15 app now यह मेरा angular start करेगा इसको install करना सबसे पहले बोल रहा है कि okay मुझे यहां पर नहीं करना है यह install so मैं फिलाल के लिए इसको cancel कर दूँगा मुझे सबसे पहले अपने folders में जाना पड़ेगा so cd development we have practice मैं यहां पर आ गया हूँ अब मैं अपना command run करूँगा ng new angular app would you like to enable auto completion this will enable terminal okay so no I don't want any analytics for now would you like to add angular routing routing yes I will add यहां पर आप अपने style sheets use का सकते हो मैं scss के साथ जाओंगा and now this will create a brand new app for me and अगर आभ यहां देको के तो यह brand new app बन रहा है and to open this just simply you can go to your visual studio code and new window and in this new window let's create on open open stuff and as soon as you open your stuff you go to development you go to practices you can click that app and hit open so as soon as you have opened this app okay and also terminal में we can check the it's installing some packages not model packages यहां पर आपको मिल जाएगा आपका few belongings and source में where are your entire app resides so what they have done for now उन्होंने अब polyfills zone यह सब चीज़े उन्होंने हटा दिया if you need you can add those files but उन्होंने जो extra dependent files थी वो सब इस बार रिमूफ कर दी है so here setup पूरा इस्टार अन्होंने में it takes quite some time but till then you can do one more thing Download VS Code so for this the best editor would be VS Code but then again you have options like WebStorm, PHPStorm and Sublime Text Editor, Node++, NodePad++ different editors are available Xcode is there Android Studio is there different editors are there but Visual Studio Code is free and the most feature rich development environment so in this text editor you can do your work and this also comes with a web version so just pick up your version and you can get started so here my app installed and if you go to the directory so NodeModules is available if I go to my package.json file here you can see we have entire thing Angular Animations, Angular Common, Angular Compiler Core, Angular Forms, Platform Browser, Router all are on Angular version 15 RxJSS we have 7 version and TypeScript version is 4.8 which is the latest in the source folder we have seen the source folder so you get this index.html file you get some favicon of Angular you get something in your browser platform if you go into the app you get some routing modules you get the entire stylesheet the HTML file which will be shown in the SAC you get some Angular testing things and you get your basic just a minimal setup okay and also here you can see one module file is there so that you can have those modular structure so these all things we have and we just hit the terminal and obviously we will use ng serve to serve this app now we can see how our Angular 15 looks and what's the speed of this app how much the speed has improved for Angular version 15 so this will take I think 2-3 minutes so let it be no worries and yeah our app is up and is serving on 4900 as soon as we click and we get into our Angular 15 app here you can see this Angular 15 so that was pretty much it how you install Angular 15 and if you have to know the features what all is new in Angular 15 and from your old version like your project is on Angular 10 on Angular 11 on Angular 9 on Angular 12 on Angular 13 on Angular 14 so how does it come to Angular 15 comment section and leave the video like and share and subscribe to the channel my target is 700 we are already on 672 already I want that we are 700 cross so we will keep on Angular 15 if you like the video please like the video and the goal of the channel is to create you to create finders because until you don't get curiosity you can't become a finder you can't deep you can't any technology or any topic okay we will see you next video till then bye and keep learning coming you